मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल edushala में। इस वीडियो में हम लोग दृष्टि का टेस्ट-3 देखेंगे और ये राजव्यवस्था पॉलिटी से संबंधित है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। पूरे 150 क्वेश्चन का कंप्लीट डिस्कशन किया गया है, तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं आज के कोट से। खुल जाएँगे सभी रास्ते, तू रुकावट से लड़ तो सही, सब होगा हासिल, तू अपनी जिद पर अड़ तो सही। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस संशोधन अधिनियम के द्वारा दल बदल विरोधी कानून पारित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा 52वां संशोधन अधिनियम। ठीक है, और देख लीजिए ये कब आया था, 1985 में आया था 52वां संशोधन अधिनियम। 37वें संशोधन अधिनियम का देखते हैं तो ये 1975 में आया था और इसमें क्या था कि अध्यादेश जारी करने की शक्ति को न्यायिक पुनर्विलेखन से मुक्त कर दिया गया था। ठीक है, 42वां संविधान संशोधन द्वारा 10 मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे और इसे लघु संविधान भी कहते हैं। इसमें बहुत सारे संशोधन भी हुए थे और ये 1976 में हुआ था, बावन बयालीसवां 1976 में हुआ था। 71वें में देखें तो इसमें 8वीं अनुसूची में 3 भाषा जोड़ा गया था, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली। और ये कब आया था? 1992 में आया था। ठीक है, अब आगे देखते हैं, 1946 में बनी अंतरिम सरकार का नेतृत्व किया था किसने? ये किया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया था। ठीक है, कैबिनेट मिशन 1946 के तहत संविधान सभा का चुनाव हुआ था और उसी के अंतरिम सरकार जो बनी थी उसके थे जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, और इसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल देखे तो ये गृह मंत्री थे, राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि मंत्री और जवाहरलाल नेहरू जो थे राष्ट्रमंडल और विरोध विदेश मामले के मंत्री थे, राष्ट्रमंडल और विदेश मामले के मंत्री थे। नेक्स्ट देखते हैं, इनमें से किससे संबंधित संवैधानिक प्रावधानों को संसद में विशेष बहुमत के माध्यम से संशोधित किया जा सकता है? तो ये हो जाएगा कौन? मौलिक अधिकार को। ठीक है, मौलिक अधिकार। और इसमें देखें तो राजभाषा, निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन और 5वीं अनुसूची, ये साधारण विधेयक, साधारण संशोधन विधेयक से हो जाता है, साधारण संशोधन के द्वारा। और मौलिक अधिकार के लिए विशेष बहुमत के माध्यम से संशोधित किया जाता है। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा मूल कर्तव्य को भारतीय संविधान में शामिल किया गया? तो ये 42वें संविधान संशोधन के द्वारा, जो 1976 में आया था। ठीक है, अगर चालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम देखें तो इसमें नौवीं सूची अनुसूची जो है, नौवीं अनुसूची, इसका विस्तार किया गया था। चौवालीसवें में, चौवालीसवां जो संविधान संशोधन है इसमें राष्ट्रीय आपातकाल में आंतरिक अशांति की जगह सशस्त्र विद्रोह किया गया था। तो जो राष्ट्र आपातकाल जो लगता है उसमें पहले आंतरिक अशांति था तो उसकी जगह सशस्त्र विद्रोह किया गया था और ये 1978 में आया था और इसमें और भी संशोधन हुए थे। और तिरालीसवां संशोधन देखें तो ये 1977 में आया था। इसमें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो अधिकारों में कटौती हुई थी उसको इसमें पुनर्बहाली की गई थी। ठीक है, बयालीसवां संशोधन जानते हैं, इसे लघु संविधान कहते हैं और ये 1976 में हुआ था। इसमें प्रस्तावना में संशोधन किया गया था, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, एकता और अखंडता जैसे शब्द इसमें जोड़े गए थे। अब आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके पास किसी राज्य में विधान परिषद के उत्सादन या सृजन की शक्ति होती है? तो ये संसद के पास होती है। ठीक है, संसद के पास। अनुच्छेद कौन सा है? 79 के तहत ये होता है। राज्यपाल देखें तो एक सौ तिरपन में ये है अनुच्छेद, अनुच्छेद एक सौ तिरपन में राज्यपाल है। और ये विधान परिषद के जो उत्सादन या सृजन की शक्ति है ये आर्टिकल कौन सा है? 169 के तहत है। ठीक है, अब आगे देखते हैं, भारत की स्वतंत्रता के बाद बिहार का पहला राज्यपाल कौन था? तो ये जयराम दास दौलत राम। ठीक है, जाकिर हुसैन प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने माना कि एक दया याचिका के पिटा निपटारे में सरकार की ओर से हो रही देरी के आधार पर एक कैदी की मृत्यु दंड की सजा उम्र कैद में परिवर्तित हो सकती है? तो ये किस केस के लिए कहा जा रहा है? तो ये है शत्रुघ्न चौहान बनाम भारत संघ के केस में ऐसा हुआ था। ठीक है, देखिए इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ में क्या हुआ था? तो इसमें आरक्षण से संबंधित केस था ये। अब आगे देखते हैं, ये देवेंद्र पाल जो केस है, देवेंद्र पाल भुल्लर बनाम दिल्ली राज्य, ये टाडा से संबंधित था। अब नेक्स्ट देखते हैं, प्रधानमंत्री सहित केंद्रीय मंत्रियों की कुल संख्या नहीं होगी, तो ये किससे अधिक नहीं होगी? ये बी इसका आंसर हो जाएगा, लोकसभा की कुल सदस्य संख्या के 15% से अधिक नहीं होना चाहिए और ये 91 जो संविधान संशोधन है उसके अनुसार था। निम्नलिखित में से कौन संविधान प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे? तो इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सदस्य नहीं थे और ये सभी थे डॉक्टर के एम मुंशी, सैयद मोहम्मद सादुल्ला और टी टी कृष्ण कृष्णामाचारी और साथ ही गोपाला स्वामी अयंगर थे, सात सदस्य थे। गोपाला स्वामी अयंगर, अल्लादी कृष्ण स्वामी अयंगर, मोहम्मद सादुल्ला और एन माधव राव थे। ये सभी सात सदस्य थे, सात, ठीक है। और अध्यक्ष देखें तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष बी आर अंबेडकर थे। नेक्स्ट है बिहार विधानसभा में सीटों की कुल संख्या बताना है, तो ये बिहार विधानसभा की सीट कितनी है? दो सौ तिरालीस है, जिसमें दो सौ बयालीस का चुनाव होता है और एक राज्यपाल के द्वारा चुना जाता है आंग्ल भारतीयों को, जो कि अब समाप्त कर दिया गया है, ठीक है। और इसमें देखें तो अड़तीस सीटें, अड़तीस सीटें जो होता है एससी के लिए आरक्षित है और दो सीटें एसटी के लिए आरक्षित है इस विधानसभा में, ठीक है। अब आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता नहीं करता है, नहीं कर सकता है इसमें, तो ये है उपरोक्त में से ई इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि तो ये लोकसभा अध्यक्ष करता है, संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है और अगर अध्यक्ष अनुपस्थित रहता है तो लोकसभा का उपाध्यक्ष करता है। राष्ट्रपति बैठक को बुलाता है, ठीक है। आगे देखते हैं, राज्यपाल को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश दिलाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट है, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कैग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है बताना है। तो जो सही नहीं है देख लेते हैं कौन सा सही नहीं है। ए सही नहीं है, इसमें क्यों सही नहीं है देख लेते हैं। कैग के पद का उल्लेख संविधान के भाग छः में नहीं बल्कि भाग पाँच में किया गया है, पाँच में, ठीक है। और संविधान के अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन तक कैग से संबंधित है, ये सही है। सी भी सही है इसमें। CAG guardian of the public purse होता है और देश की संपूर्ण वित्तीय प्रणाली को नियंत्रित करता है। डी इसका गलत है, क्यों गलत है देख लेते हैं। वह केंद्र और राज्य के खातों से संबंधित अपनी ऑडिट रिपोर्ट प्रत्यक्षतः राष्ट्रपति और राज्य में राज्यपाल को पेश करता है, ठीक है। केंद्र में राष्ट्रपति को और राज्य में राज्यपाल को। नेक्स्ट है, वर्तमान में पटना उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो अभी वर्तमान में संजय करोल हैं। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा मौलिक अधिकार भारतीय नागरिकों के लिए तो उपलब्ध है लेकिन विदेशियों के लिए नहीं उपलब्ध है, ठीक है। तो ये कौन सा हो जाएगा? वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं है। इसके साथ ये भी देख लीजिए कि कौन सा आर्टिकल विदेशियों को नहीं प्राप्त है। तो आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30, ये आर्टिकल विदेशियों को नहीं प्राप्त है, इसमें जो अधिकार दिए गए हैं वो विदेशियों को नहीं प्राप्त है। नेक्स्ट देखते हैं कि समिति ने दल विघटन के मामले में अयोग्यता से छूट देने से संबंधित दसवीं अनुसूची के प्रावधान को निरस्त करने की सिफारिश की है। तो ये हो जाएगा दिनेश गोस्वामी समिति, ठीक है, दिनेश गो, गोस्वामी समिति। ओहरा समिति के बारे में देखिए तो ये राजनीति के अपराधीकरण से संबंधित है। और इंद्रजीत समिति देखते हैं तो ये चुनाव के वित्त पोषण से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं भारत सरकार अधिनियम 1935 में अंतर्विष्ट इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को हमारे संविधान में निम्नलिखित में से किस रूप में शामिल किया गया है? तो ये राज्य के नीति के निदेशक तत्व के रूप में शामिल किया गया है। सी है इसका आंसर। नेक्स्ट है नगर निगम प्राप्त करने वाला बिहार का पहला शहर कौन सा है? तो ये मुजफ्फरपुर है, मुजफ्फरपुर। भारतीय संविधान के अनुसार न्यायिक समीक्षा की शक्ति निम्न में से किसमें निहित है? तो ये इसका आंसर हो जाएगा ई, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों को प्राप्त है, तो इसका आंसर ई हो जाएगा। किस मामले के में सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया कि अनुच्छेद 368 के तहत संसद को प्रदत्त संशोधनकारी शक्ति उसे संविधान की मूल संरचना में परिवर्तित करने की शक्ति नहीं देती है? तो ये केशवानंद भारती वाद में, तो ये 1973 में आया था। और गोलकनाथ वाद देखे 1967 में आया था और इसमें क्या था, मौलिक अधिकार से ये भी संशोधन से संबंधित है। ये भी मिनर्वा मिल्सवाद 1980 में आया था, इसमें न्यायिक पुनर्विलोकन की पुनर्बहाली हुई थी। वामन राववाद देखें तो ये 1981 में था। ये किस लिए था, आधारभूत संरचना सिद्धांत के लागू होने की तिथि से ये भी संबंधित था। अब नेक्स्ट देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा का परिणाम है? तो इसमें कौन सा हो जाएगा आंसर, मूल कर्तव्य है, ठीक है। सरदार स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा मूल कर्तव्य जोड़ा गया है इन्हीं की सिफारिश पे। और पंचायती राजव्यवस्था देखें तो ये उन्नीस सौ अंठावन बलवंत राय मेहता की सिफारिश पे है। अब नेक्स्ट देखते हैं धन विधेयक देखें तो ये 110 में, आर्टिकल 110 में। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार की स्वतंत्रताओं का उल्लेख किया गया है? तो ये स्वतंत्रता दो प्रकार की दी गई है, विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दी गई है, ठीक है। संविधान का कौन सा भाग देश में निर्वाचन के प्रावधानों से संबंधित है? तो ये हो जाएगा भाग 15, ठीक है। 15 जो है निर्वाचन से संबंधित है। अनुच्छेद इसका देख लीजिए, आर्टिकल, आर्टिकल जो है आर्टिकल 324 से 329 तक है, ठीक है, 329 तक। अगर ये देखें भाग 18 तो ये आपात उपबंध से संबंधित है। भाग 14 देखें तो ये संघ व राज्य के अधीन सेवाओं से संबंधित है और भाग 9 जो है पंचायत से संबंधित है, पंचायत से। नेक्स्ट है, प्रत्येक वित्तीय वर्ष के संबंध में भारत का वार्षिक वित्तीय विवरण सदन में उस दिन प्रस्तुत किया जाएगा जो भारत के राष्ट्रपति निर्देशित करते हैं। निम्नलिखित में से अंतर्राज्यीय परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? तो अंतर्राज्यीय परिषद की अध्यक्षता प्रधानमंत्री करते हैं, ठीक है। और अंतर्राज्यीय परिषद जो है ये आर्टिकल 263 में है। नागरिकता से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख संविधान के किस भाग में है? तो ये है भाग दो, सॉरी हाँ भाग दो में ही तो है, तो भाग दो है और आर्टिकल 12 से 35 तक है। भाग तीन में देखें तो ये आर्टिकल 5 से 11 तक है भाग दो में, ठीक है, नागरिकता से संबंधित है भाग दो और ये आर्टिकल 5 से 11 तक है। भाग तीन देखें तो ये मौलिक अधिकार से संबंधित है और ये 12 से 35 तक आर्टिकल है, ठीक है। नेक्स्ट है भाग चार। भाग चार में नीति निदेशक तत्व है, डीपीएसपी, डीपीएसपी है, ये आर्टिकल 36 से 51 तक संबंधित है। और भाग पाँच देखें तो इसमें संघ कार्यपालिका दिया हुआ है, संघ कार्यपालिका। नेक्स्ट है, संविधान के निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं? तो इसमें हो जाएगा सी, अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को बढ़ावा देना, ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत आता है। ये गिरफ्तारी और हिरासत के विरुद्ध संरक्षण, ये आर्टिकल 20 है, ये मौलिक अधिकार है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानवतावाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास, ये मौलिक कर्तव्य है, फंडामेंटल राइट है। नेक्स्ट है, भारत के सभी लोगों के बीच सामंजस्य और सम्मान, भाईचारे की भावना का निर्माण करना, ये भी मौलिक कर्तव्य है, फंडामेंटल राइट के अंतर्गत आता है। इसको ध्यान रखिएगा, फंडामेंटल ड्यूटीज के अंतर्गत आता है, ठीक है। फंडामेंटल राइट तो मौलिक अधिकार होता है ना। चलिए आगे देखते हैं। भारत के निम्नलिखित प्रधानमंत्रियों में से कौन अविश्वास मत में पराजित हुए थे? तो ये हो जाएगा ई हो जाएगा आंसर इसका, एच डी देवगौड़ा और अटल बिहारी वाजपेयी भी हुए थे।
और इसमें विश्वनाथ प्रताप सिंह भी हैं। तो ये 1990 में और एच डी देवगौड़ा जो है उन्नीस सौ संतानवे में और अटल बिहारी वाजपेयी जो है उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो ये अविश्वास मत में पराजित हुए थे। नेक्स्ट है, भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित होने वाला व्यक्ति न्यूनतम कितनी आयु पूरी कर चुका होगा? तो ये 35 वर्ष की आयु, ठीक है, 35 वर्ष की आयु। 25 वर्ष लोकसभा और विधानसभा के लिए, 30 वर्ष राज्यसभा के लिए है और 18 वर्ष वोट देने के लिए। नेक्स्ट है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही नहीं है बताना है। तो ये डी है जो सही नहीं है। जो सही है देख लीजिए, जो नीति निर्देशक तत्व है डीपीएसपी, ये आयरलैंड के संविधान से लिया गया है और ये इन प्रावधानों का उल्लेख संविधान के भाग चार में किया गया है। निर्देशक तत्व न्यायालय में गैर न्याय उचित है लेकिन देश के शासन में मूलभूत है। तो ये बी सी इसमें सही है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अब, निम्नलिखित में से किस रीट का अर्थ प्राधिकृत या वारंट द्वारा होता है? तो ये हो जाएगा अधिकार परीक्षा, ए हो जाएगा इसका आंसर अधिकार परीक्षा, ठीक है। परमादेश क्या होता है? इसका अर्थ होता है हम आदेश देते हैं। बंदी प्रत्यक्षीकरण का होता है सशरीर प्रस्तुत करना और उत्प्रेषण का अर्थ होता है प्रमाणित होना। तो ये पांच रीट हैं जो दिए गए हैं। भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद अनुसूची स्वायत्त जिला परिषदों में से संबंधित है? तो यह है छठी अनुसूची, ठीक है, छठी अनुसूची। इसमें असम, मेघालय, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के तहत इसमें प्रावधान किया गया है। किसकी अनुशंसा पर धर्म धन विधेयक लोकसभा में पेश किया जाता है? तो ये राष्ट्रपति, राष्ट्रपति है ये बी, राष्ट्रपति की अनुशंसा पर एक अनुच्छेद 110 में धन विधेयक का प्रावधान है। संसद के संयुक्त बैठक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है बताना है, सही है। तो इसमें संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 108 में है, ये सही है। संयुक्त बैठक राष्ट्रपति के द्वारा बुलाई जाती है, ये भी सही है। और इस सत्र का अधिकारी, जो इस सत्र का अध्यक्ष होगा वो लोकसभा अध्यक्ष होगा, ठीक है, लोकसभा अध्यक्ष। और इसमें ये भी सही है कि संयुक्त बैठक का कोरम दोनों सदस्य सदनों की कुल सदस्य संख्या का एक बटा दस भाग होगा। तो इसमें चारों ही सही हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसका उल्लेख संसद की नियम समी नियम प्रक्रिया में नहीं किया गया है? तो ये हो जाएगा शून्यकाल का, ठीक है, शून्यकाल का।
और ये क्या होता है, इसमें क्या होता है कि बिना किसी पूर्व सूचना के प्रश्न उठाते हैं शून्यकाल में। प्रश्नकाल जो बैठक का पहला घंटा होता है वो प्रश्नकाल होता है। और कंगारू कटौती जो होती है इसके अंतर्गत केवल महत्वपूर्ण खंडों पे वाद विवाद उठाए जाते हैं। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में शिक्षा के अधिकार को किस संविधान संशोधन के माध्यम से मूल अधिकारों में जोड़ा गया है? तो ये हो जाएगा, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। संविधान का छियासीवां संशोधन जो अधिनियम था 2002 में आया था, तो ये शिक्षा संबंधित है। और इसमें 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान किया गया है। अगर संविधान संतावनवा, संतावन नहीं संतानवे है, ये अगर देखें संशोधन तो इसमें सहकारी समिति से संबंधित है। तिरानवे देखें तो तिरानवेवा जो हुआ था 2005 में, ये S C S T O B C के आरक्षण से संबंधित है। और सतासीवां जो है ये परिसीमन आयोग से संबंधित, परिसीमन में 2001 की जनगणना के आधार बनाया गया था इसमें, तो ये परिसीमन से संबंधित है। नेक्स्ट है, संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को अध्यादेश लाने की शक्ति प्रदान करता है? तो ये हो जाएगा वन अनुच्छेद 123 के तहत, ठीक है, अनुच्छेद 123। अनुच्छेद 99 में देखें तो ये संसद सदस्यों के शपथ से संबंधित है, शपथ से, संसद सदस्यों के शपथ से। अगर अनुच्छेद 103 देखें तो ये सदस्यों की निर्भरताओं से संबंधित है। और 147 देखें तो ये न्यायपालिका के निर्वाचन से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख है कि राष्ट्रपति की सहायता एवं परामर्श के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली मंत्रिपरिषद होगी? तो इसमें हो जाएगा अनुच्छेद 74 है ये। इसमें क्या है, राष्ट्रपति की सहायता के लिए मंत्रिपरिषद का गठन, गठन की बात की गई है। अनुच्छेद 72 देखें तो ये क्षमादान, राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति किसमें है, 72 में। अनुच्छेद 71 की बात करें तो ये इसमें राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित है। अनुच्छेद 73 संघ की कार्यपालिका शक्ति का इसमें विस्तार, विस्तार बताए से संबंधित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा निकाय आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए संवैधानिक एवं अन्य कानूनी संरक्षण उपाय से संबंधित मामलों की जांच करता है और राष्ट्रपति को इसकी रिपोर्ट प्रस्तुत करता है? तो ये राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, ठीक है, एससी, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, ठीक है, ये अनुच्छेद 338 के तहत है। और ये किसके अंतर्गत आता है, सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग 338 क के अंतर्गत आता है।
अगर राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग आयोग देखें तो इसमें एक अध्यक्ष और पांच सदस्य होते हैं और ये मिनिस्ट्री ऑफ वेलफेयर के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है, भारत निर्वाचन आयोग के अनुसार राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त करने हेतु किसी राजनीतिक दल को कितने राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त होनी चाहिए? तो यह हो गया कम से कम चार राज्यों में, कम से कम चार राज्यों में, ठीक है। और इसके और भी हैं, देख लीजिए। लोकसभा चुनाव में कुल सीटों का दो परसेंट या या ग्यारह सीटें हो तथा ये सीटें तीन राज्यों से मिली हो, ये भी है। और दूसरा क्या है कि लोकसभा या राज्यों के विधानसभा चुनाव में चार राज्यों से कुल वैध मतों का छः परसेंट मिले तथा कम से कम चार सीट लोकसभा की भी हो, तभी राष्ट्रीय राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त होगा, तभी राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इनमें से कौन पृथक बिहार राज्य की मांग करने वाला प्रथम व्यक्ति था? तो ये कौन है? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, इन्होंने बहुत योगदान दिया है पृथक बिहार राज्य के लिए। नेक्स्ट है, भारत के महान्यायवादी के संबंध में निम्न तथ्यों में कौन से सही नहीं है बताना है। तो ये हो जाएगा बी, सही नहीं है। जो सही है देख लीजिए, ये देश का सर्वोच्च कानून अधिकारी होता है, इसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और इनमें उन योग्यताओं का होना आवश्यक है जो सर्वोच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश की नियुक्ति के लिए होती है, ठीक है। तो ये तीनों सही था। अब भारतीय संविधान अधिनियम तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे उन सभी राज्यों में पंचायत राज्य की त्रिस्तरीय प्रणाली का प्रावधान करता है जिनकी जनसंख्या 20 लाख से अधिक हो। बी है इसका आंसर। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य की विधानसभा में सीटों की संख्या सर्वाधिक है? तो ये हो जाएगा पश्चिम बंगाल में। कितना है? दो सौ चौरानवे है। इन राज्यों के बारे में बताना है। ऐसे तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा है विधानसभा सीट, और यहाँ देखें तो पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा है। आंध्र प्रदेश की बात करें 175 है आंध्र प्रदेश का। मध्य प्रदेश का देखें तो 230 है और बिहार का देखें तो दो है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन राज्य में कार्यपालिका का भाग नहीं है? तो ये विधानसभा अध्यक्ष जो होते हैं कार्यपालिका के भाग नहीं है, जबकि राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्री परिषद ये सभी हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस रीट को न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति द्वारा लोक कार्यालय में दायर अपने दावे की वैधता की जांच करने के लिए जारी किया जाता है? तो ये अधिकार परीक्षा, अधिकार परीक्षा को जारी किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन बिहार का पहला मुख्यमंत्री था? तो ये श्री कृष्ण सिंह थे पहले मुख्यमंत्री। केंद्रीय सूचना आयोग अपनी वार्षिक रिपोर्ट किसे प्रस्तुत करता है? तो एक कार्मिक मंत्रालय को प्रस्तुत करता है, कार्मिक मंत्रालय को। बिहार लोक सेवा आयोग अस्तित्व में कब आया है? वर्ष उन्नीस सौ उनचास में आया है, उनचास में, ठीक है। अनुच्छेद देखा जाए तो 315 के तहत राज्यों में लोक सेवा आयोग से संबंधित है। निम्नलिखित गण्यमान्य पदधारकों में से कौन वरीयता के क्रम में सर्वोच्च स्थान पे है? इनमें सर्वोच्च स्थान पर है बताना है, तो इसमें है लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष सर्वोच्च स्थान पे। नेक्स्ट है, बिहार विधानसभा में अनुसूचित जातियों के लिए कितनी सीटें आरक्षित है? तो इसमें कितनी हो जाएगी? बिहार विधानसभा में अनुसूचित जातियों के लिए अड़तीस सीटें और अनुसूचित जनजातियों के लिए कितनी है? दो सीटें, ठीक है, दो सीटें। अब आगे देखते हैं, संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत किसी राज्य में मंत्री परिषद का गठन किया जाता है? तो ये अनुच्छेद कौन सा है? एक सौ तिरसठ, एक सौ तिरसठ है, ठीक है। और अनुच्छेद पचासी देखें तो इस संसद के सत्रावसान और विघटन से संबंधित है। अनुच्छेद दो सौ अठारह, दो सौ अठारह किससे? हाई कोर्ट से संबंधित है। नेक्स्ट है, बिहार में कितने जिले हैं? तो बिहार में इसमें ऑप्शन अड़तीस तो है नहीं, तो बिहार में अड़तीस जिले हैं, आपको पता है। और अड़तीसवां जिला कौन बना है? तो ये अरवल बना है। अड़तीस जिले हैं, नौ प्रभाग हैं बिहार में, और देखा जाए तो एक सौ एक अनुमंडल है, अनुमंडल, और पाँच सौ चौंतीस ब्लॉक, ब्लॉक हैं, ठीक है, पाँच सौ चौंतीस ब्लॉक हैं। नेक्स्ट है, राज्यसभा में के संबंध में इन कथनों में कौन सही है बताना है, तो देख लेते हैं इसको। इसे पहली बार उन्नीस सौ बावन में गठित किया गया, तो ये सही है। तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन में इसका पहली बार गठन हुआ है, तो ये तो सही है बिल्कुल। अब दूसरा देख लेते हैं, राज्यसभा के सदस्य छः वर्षों के लिए निर्वाचित किए जाते हैं, सही है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कुल बारह सदस्य मनोनीत किए जाते हैं, ये भी सही है। इसे अतिरिक्त अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन का अधिकार प्राप्त है, तो ये सही है, सभी सही थे। नेक्स्ट है, बिहार राज्य में ग्राम कचहरी का गठन कितनी अवधि के लिए किया जाता है? तो ये पाँच वर्ष के लिए किया जाता है, ठीक है। और बिहार में देखें तो आठ हज़ार तीन सौ बानवे ग्राम कचहरी हैं, ठीक है। ग्राम पंचायत की तरह ही इसमें एक प्रमुख होता है और उप प्रमुख सदस्य भी होते हैं।
बिहार विधान परिषद में कुल कितनी सीटें हैं? तो ये हो जाएगा पचहत्तर सीटें हैं, ठीक है। तिरसठ सीटों का निर्वाचन होता है और बारह सीटों का मनोनयन मनोनयन किया जाता है, बारह सीटों पर मनोनीत किए जाते हैं। किस संविधान संशोधन ने केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली को एक विशेष राज्य का दर्जा प्रदान किया है? तो ये हो जाएगा सिक्सटी नाइनवा संविधान संशोधन हो जाएगा और ये उन्नीस सौ इक्यानवे में आया, उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था। पचासीवा देखें संविधान संशोधन अधिनियम, तो ये सरकारी सेवा में एस सी एस टी के पद उन्नति से संबंधित है और ये 2001 में ऐसा आया था। छियासीवा देखें तो ये 2002 में आया था और इसमें क्या है, छः से चौदह वर्ष के जो बच्चे हैं उनकी निःशुल्क शिक्षा संबंधित है। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में और इसे लघु संविधान भी कहते हैं, ये हम लोगों ने देखा। अब आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद उल्लेख करता है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा? तो ये अनुच्छेद है एक सौ तिरपन, अनुच्छेद है एक सौ तिरपन। बिहार से नौ गठित राज्य झारखंड में कितने जिलों को स्थानांतरित किया गया था? तो ये अठारह जिलों को करा गया था। तो पंद्रह नवंबर दो हज़ार की डेट थी जो बिहार से झारखंड को अलग किया गया और सैंतीस जिले बिहार में रह गए और अठारह जिले झारखंड में। अब एक और जिला जुड़ गया है बिहार में, अड़तीसवां अरवल, ठीक है। मगध प्रमंडल का मुख्यालय है कहाँ? तो ये गया है, ठीक है, गया। तो प्रमंडल कितने हैं? नौ प्रमंडल हैं, आपको पता ही है नौ प्रमंडल है। कौन कौन है देख एक बार रिकॉल कर लेते हैं। पटना है, मगध है, मुंगेर है, ठीक है। पटना, मगध, मुंगेर तीन हो गया। तिरहुत है, सारण है, पूर्णिया है, दरभंगा है, कोसी है और भागलपुर है। तो ये नौ प्रमंडल हैं। बिहार दिवस मनाया जाता है बाईस मार्च को मनाया जाता है। बाईस मार्च को ही क्यों मनाया जाता है? तो ये क्योंकि बाईस मार्च उन्नीस सौ ग्यारह में जो उन्नीस सौ बारह को बिहार राज्य को बंगाल से अलग किया गया था, ठीक है, इसलिए मनाया जाता है। बिहार की आधिकारिक भाषा या भाषाएं कौन सी हैं? तो ये आधिकारिक भाषा तो देखा जाए तो हिंदी है, पहले पहली भाषा देखे तो हिंदी और दूसरे भाषा उर्दू है, तो ये दोनों ही है भाषा। तो इसका आंसर ई है, उपरोक्त में से एक से अधिक है। वर्तमान में भारत का मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो ये सुनील अरोड़ा है, ये तेईसवें चुनाव आयुक्त हैं, तेईसवें, ठीक है। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो ये शपथ की बात कर रहा है, शपथ कौन दिलाता है? तो ये यूपीएससी का वरिष्ठतम सदस्य शपथ दिलाता है, जबकि नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। आर्टिकल 316 के तहत नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, लेकिन शपथ की बात आएगी तो यूपीएससी का वरिष्ठतम सदस्य शपथ दिलाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से किस आयोग या समिति ने भाषाई आधार पर राज्य के पुनर्गठन की सिफारिश नहीं की थी? तो इसमें ई हो जाएगा आंसर, एक से अधिक है, जैसे जेवीपी समिति जो 1948 में गठन किया गया था, रिपोर्ट उसने उन्नीस सौ उनचास में दिया था। तो जेवीपी समिति, धर आयोग, प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग, ये सभी नहीं किए थे। फजल अली आयोग जो है उन्नीस सौ तिरपन में आया था और ये पचपन में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत किया था। तिरपन में इसका गठन किया गया था और इसने हालांकि शुरुआत में नहीं दिया था, लेकिन बाद में इसने भाषा के आधार पे आंध्र प्रदेश की जो बंटवारा हुआ था उससे संबंधित है। और धर आयोग देखें तो ये 1948 में, प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग देखें तो ये 1966 में, और ये ये तो राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित नहीं है, तो ये लोक प्रशासन से संबंधित था। लोक प्रशासन को अधिक कारगर बनाने के लिए 1966 में आया था। नेक्स्ट है, संविधान का कौन सा भाग अधिकरण के प्रावधानों से संबंधित है? तो ये है भाग चौदह ए। ठीक है, ये बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़ा गया है 1976 में। भाग पंद्रह देखें तो निर्वाचन से संबंधित है। चौदह देखें तो संघ और राज्यों के अधीन सेवाओं से संबंधित है। अठारह आपात उपबंध से संबंधित है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय के सलाह क्षेत्राधिकार के प्रावधान से संबंधित है? तो ये हो जाएगा एक सौ तिरालीस। ठीक है, एक सौ तिरालीस। अनुच्छेद 124 देखें तो ये सर्वोच्च न्यायालय के गठन से संबंधित है, सर्वोच्च न्यायालय के सुप्रीम कोर्ट के गठन से। अनुच्छेद एक सौ उनतीस देखें तो अभिलेख सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेखीय न्यायालय है, इसका इसमें वर्णन किया गया है। अनुच्छेद 134 देखें तो ये अपील से संबंधित है। न्यायालय की अवमानना न्यायिक संस्थानों को प्रेरित हमलों एवं अनुचित आलोचना से बचाने का प्रयास करती है। संबंधित कानून न्यायालय की अवमानना अधिनियम कब लाया गया था? मेनली रूप से इसमें ये पूछा जा रहा है कि न्यायालय की अवमानना अधिनियम कब लाया गया, तो ये 1971 में लाया गया है। ठीक है, 1971 में।
निम्नलिखित में से कौन सा देश सरकार की एकात्मक प्रणाली का अनुसरण करता है? तो ये जापान है, जापान। निम्नलिखित में से किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने यह प्रतिपादित किया कि उद्देशिका संविधान का एक अंग है? तो इनमें से ई आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें केशवानंद भारतीवाद और भारतीय जीवन बीमा निगमवाद इनमें कहा गया है कि उद्देशिका संविधान का एक अंग है। और मेनका गांधीवाद देखें तो ये किससे संबंधित है? मूल अधिकार से संबंधित है। नेक्स्ट है, आंचलिक परिषद के अध्यक्ष के रूप में कौन कार्य करता है? तो यह है गृह मंत्री। ठीक है, इसमें एक छूट गया है बेरूबाड़ी। बेरूबाड़ी यूनियनवाद जो है 1960 में आया था, तो ये किस लिए आया था आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि बेरूबाड़ी जो यूनियनवाद है किस लिए आया था। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। आंचलिक परिषद के अध्यक्ष के रूप में कौन कार्य करता है? तो यह गृह मंत्री करता है। निम्नलिखित में से कौन दिल्ली के अतिरिक्त किसी अन्य स्थान को सर्वोच्च न्यायालय के स्थान के रूप में नियुक्त करने का अधिकार प्रदान करता है? तो ये भारत का मुख्य न्यायाधीश, भारत के मुख्य न्यायाधीश। निम्नलिखित में से कौन संविधान के अनुच्छेद 15 में उल्लेखित प्रावधानों के तहत भेदभाव का आधार नहीं है? तो ये हो जाएगा निवास स्थान। ठीक है, निवास स्थान। आर्टिकल 15 है, उसमें केवल मूल वंश, लिंग, जन्म स्थान, धर्म और जाति के तहत भेदभाव के आधार प्रस्तुत किए गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, संविधान संशोधन के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो इसमें बताना है सही नहीं है, तो ये हो जाएगा ए, इसका आंसर नहीं है। सही है जो देख लीजिए, संशोधन संबंधी विधेयक एक निजी सदस्य द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है। इसके लिए राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं होती है। इस संबंध में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक आयोजित करने का कोई प्रावधान नहीं है। तो इसमें ए था आंसर। अब नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य में विधान परिषद नहीं है? तो यहाँ पे विधान परिषद नहीं है बताना है, तो इसका क्या हो जाएगा आंसर? उड़ीसा, हिमाचल प्रदेश यहाँ नहीं है। कुल छह राज्यों में है, देख लीजिए छह राज्य, बिहार है, तेलंगाना है, और कौन से हैं चार और देख लीजिए, उत्तर प्रदेश है, आंध्र प्रदेश है, महाराष्ट्र है और कर्नाटक है। तो कुल छह राज्यों में विधान परिषद है और ये आर्टिकल 169 के तहत है। बिहार का सचिवालय स्थित है, तो बिहार का सचिवालय पटना में है और इसकी स्थापना 1917 में हुई थी। बिहार राज्य में कितनी बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया? तो आठ बार, अभी तक आठ बार लगाया गया है राष्ट्रपति शासन।
फर्स्ट देखें तो फर्स्ट राष्ट्रपति शासन 1968 में ही लगा था, ठीक है, अड़सठ में। और लास्ट वाला देखें, लास्ट अभी लास्ट में जो था ये 2005 में लगा था, ठीक है, आरजेडी का के शासन के समय। चलिए अब आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से पट, कौन पटना उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश रही हैं? तो ये रेखा दोषित, रेखा दोषित रही हैं। राज्य की विधानसभा में सदस्यों की अधिकतम और न्यूनतम संख्या कितनी होती है? तो अधिकतम 500 होती है और, और देखा जाए न्यूनतम तो 60 होती है। अपवाद में देखा जाए तो गोवा, मिजोरम यहाँ पे 40 है और सिक्किम में 32 है, ठीक है, 32 है। नेक्स्ट है, किसी विधेयक पर गतिरोध की स्थिति में संसद की संयुक्त बैठक आहूत करने के प्रावधान का उपयोग अब तक कितनी बार किया गया है? तो ये 3 बार किया गया है। कब कब किया गया है? एक बार दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1960 में किया गया था। दूसरा देखें तो बैंक सेवा आयोग अधिनियम के समय किया गया था, 1977 में किया गया था दूसरा। और तीसरा देखें तो आतंकवाद निवारण अधिनियम के तहत ये 2002 में किया गया था। तो ये 3 बार किया गया है। निम्नलिखित में से किस संसदीय समिति में सदस्यों की संख्या सबसे अधिक होती है? तो ये प्रा इसमें देखें तो प्राकलन समिति में, इसमें सदस्यों की संख्या 30 होती है और इसमें केवल लोकसभा का ही सदस्य होते हैं। और लोक लेखा समिति में देखें तो इसमें 22 सदस्य होते हैं, 22, इसमें 22 में 15 जो होते हैं लोकसभा से और 7 जो होते हैं राज्यसभा से होते हैं। सार्वजनिक उपक्रम समिति में देखें तो यहाँ 15 सदस्य होते हैं, 10 लोकसभा से और 5 जो है राज्यसभा से। विशेषाधिकार समिति कभी ये लोकसभा से, लोकसभा में इसके 15 सदस्य होते हैं और राज्यसभा में 10 होते हैं, ये अलग से है। निम्न में से किसे हमारे संविधान की मूलभूत विशेषता नहीं है? तो ये हो जाएगा मूलभूत विशेषता नहीं है, संपत्ति का अधिकार मूलभूत विशेषता नहीं है। इसमें न्यायिक समीक्षा, विधि का शासन, स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव, ये सभी मूल संविधान मूलभूत विशेषता है संविधान की, ठीक है। तो और संविधान की सर्वोच्चता ये सभी हैं, ये समय समय पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा निर्धारित किया जाता है। नेक्स्ट है राज्य के नीति निर्देशक तत्व निम्न में से किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो ये आयरलैंड से, ठीक है, आयरलैंड से है ये, और ये 36 से 51 के बीच है डीपीएसपी। लोकसभा का सामयिक अध्यक्ष प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति या निर्वाचित किया जाता है, तो ये राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सा सही वरीयता क्रम बताना है? तो वरीयता क्रम में बी सही है, राष्ट्रपति, फिर प्रधानमंत्री, फिर उप प्रधानमंत्री और फिर भारत के मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा पद संविधान के मूल पाठ में नहीं था, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर में द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन में शामिल किया गया है? तो ये कैबिनेट, मंत्रिमंडल को कैबिनेट को शामिल किया गया है। इनमें से कौन किसी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकता है? तो यह है राष्ट्रपति, ठीक है, राष्ट्रपति कर सकता है दो सौ चौवालीस वन के तहत। भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या 25 है और 25वां बना है 2019 आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश में जो न्यायालय बना है। नेक्स्ट है, बिहार के पहले मंत्रिमंडल कैबिनेट का गठन किया गया था, तो ये कब किया गया है? 1946 में किया गया है और इस समय कृष्ण सिंह मुख्यमंत्री बने थे। निम्न में से कौन स्वतंत्रता के बाद पटना उच्च न्यायालय का प्रथम भारतीय मुख्य न्यायाधीश था? तो ये लक्ष्मीकांत झा थे, लक्ष्मीकांत झा 1950 में, 1950। नेक्स्ट है, भारत के संविधान की प्रस्तावना निम्न में से किस पे आधारित है? तो ये उद्देश्य प्रस्ताव 1946 तहत आधारित है, ठीक है, और ये जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत किया गया था 13 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, सॉरी छियालीस को, उन्नीस सौ छियालीस को, और इसे 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को अंगीकार किया गया था। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा रिट किसी व्यक्ति के विरुद्ध जारी किया जा सकता है? तो ये बंदी प्रत्यक्षीकरण, इसका अर्थ होता है सशरीर उपस्थिति, ठीक है। तो आप लोग को पता होगा पांच रिटें दायर की जा सकती हैं, पांच रिटें आर्टिकल 32 के तहत। इसमें पांच रिटों के नाम देख लीजिए, अधिकार परीक्षा, उत्प्रेषण, परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण और पांचवा जो है वो है प्रतिषेध, ठीक है, प्रतिषेध। नेक्स्ट आते हैं अब, निम्नलिखित में से किसने अनुच्छेद 32 के तहत संवैधानिक उपचार के अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा कहा है? तो ये बी आर अंबेडकर के द्वारा कहा गया है। निम्न में से कौन अंतर्राज्य परिषद की स्थापना कर सकता है? तो ये राष्ट्रपति कर सकता है और ये दो सौ तिरसठ के तहत आर्टिकल है दो सौ तिरसठ और सरकारिया आयोग की सिफारिश पर इसकी गठन किया जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं, इनमें से राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में कौन सा गांधीवादी आदर्शों पर आधारित है? तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा? ई हो जाएगा, ठीक है।
ई ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देना, ये सही है, ये गांधीवादी आदर्श पे आधारित है और ये आर्टिकल 43 में है, ठीक है, 43 में। नशीले पेय पदार्थों के सेवन को प्रतिबंधित करना, ये आर्टिकल सैंतालीस में है। तो ये दोनों गांधी, गांधीवादी विचारों पे था। और ये देखा जाए समान नागरिक संहिता की बात आर्टिकल 44 में है, ठीक है, 44 में। नेक्स्ट है, भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में नियुक्त होने के लिए किसी व्यक्ति के पास निम्नलिखित में से किस पात्रता का होना आवश्यक नहीं है? तो ये क्या हो जाएगा, देखते हैं इसको। तो इसमें बी आंसर हो जाएगा। अब देख लीजिए कौन सही है, तो वह 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। वो ये जो है यहाँ गलत क्यों है, क्योंकि लोकसभा का नहीं बल्कि राज्यसभा, यहाँ राज्यसभा के सदस्य निर्वाचित होने के लिए अर्ह हो, ठीक है। और ये तो है ही, वह कोई लाभ का पद धारण ना करता हो और भारत का नागरिक हो, ये सभी हैं। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे देंगे? तो ये लोकसभा के उपाध्यक्ष को, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति किसको देंगे? तो ये उपराष्ट्रपति को देंगे। प्रधानमंत्री किसको देंगे? तो ये भी राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति को ये देंगे। और भारत के जो मुख्य न्यायाधीश है वो भी राष्ट्रपति को देंगे। संविधान के अनुसार कौन किसी स्थान या स्थानों को उच्च न्यायालय के स्थान के रूप में अधिविष्ट करता है? तो ये हो जाएगा अनुच्छेद, सॉरी, भारत का राष्ट्रपति करता है, भारत का राष्ट्रपति। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया है? तो ये राष्ट्रीय आपातकाल जो लगाया जाता है तीन सौ बावन के तहत, ठीक है, ये राष्ट्रीय आपातकाल है। निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य में द्विसदनीय विधा, विधायिका है? तो ये हो जाएगा, इसमें बताना है। तो यहाँ पे तो आंध्र प्रदेश, कर, उत्तर प्रदेश है, कर्नाटक भी है, ठीक है। और साथ ही और तीन है, बिहार हो गया, तेलंगाना हो गया और महाराष्ट्र हो गया, ठीक है। तो छह राज्यों में विधान परिषद है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर बिहार विधान परिषद की पहली बैठक बुलाई गई थी? तो ये बांकीपुर में, ठीक है, बांकीपुर में बुलाई गई थी उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ बासठ तक। उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ बासठ तक देखें तो बिंदेश्वरी प्रसाद वर्मा जो थे पहले विधानसभा अध्यक्ष थे, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन बिहार विधानसभा का पहला अध्यक्ष था? तो ये बिंदेश्वरी प्रसाद वर्मा। निम्न में से कौन सा अनुच्छेद यह प्रावधान करता है कि मंत्रिपरिषद संयुक्त रूप से राज्य विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होगी? तो यह हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ चौंसठ है, ठीक है, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ। मंत्रिपरिषद और अनुच्छेद तिरासी में देखें तो संसद सदनों की अवधि से ये संबंधित है। और अनुच्छेद 203 जो है विधानमंडल के प्राकलनों के से संबंधित है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत बिहार में लोक अदालतों को वैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो ये हो जाएगा डी, विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी। संविधान सभा के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही नहीं है? तो ये हो जाएगा डी सही नहीं है। जो सही है देख लीजिए, संविधान सभा सदस्यों की संख्या तीन सौ नवासी थी। कुल सीटों में से तिरानवे सीटें रियासतों को दी गई थी। प्रांतों को सीटों का आवंटन उनकी संबंधित जनसंख्या के अनुपात में किया जाना था। ठीक है, अब ये जो है ये गलत क्यों है? देसी रियासतों के प्रतिनिधियों का जो चुनाव होना था वो रियासत प्रमुखों द्वारा नामित था, अप्रत्यक्ष चुनाव द्वारा नहीं था। ठीक है, इसलिए वो गलत है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के तीन के तहत संसद अधिकृत नहीं है, तो ये कौन सा हो जाएगा? इसका आंसर ई हो जाएगा, क्योंकि सभी हैं। दो या अधिक राज्यों को मिलाकर एक नया राज्य बनाने के लिए, किसी भी राज्य के क्षेत्रफल में वृद्धि करने के लिए, किसी राज्य का क्षेत्रफल कम करने के लिए और किसी राज्य का नाम परिवर्तन करने के लिए, सभी हैं। निम्नलिखित में से कौन जूस सौली के सिद्धांत से संबंधित है? तो ये है नागरिकता। ठीक है, नागरिकता। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनुच्छेद आर्टिकल 19 में है। राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है? एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के द्वारा होता है और संघवाद कनाडा से लिया गया है। इनमें से कौन संसदीय सरकार की विशेषता है? तो ये है बहुमत वाले दल का शासन। निम्न में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो ये हो जाएगा डी, सुमेलित नहीं है। अनुच्छेद 19 सहकारी समितियों के गठन का अधिकार, तो ये सही है, ए भी सही है, बी भी सही है। अनुच्छेद 22 गिरफ्तारी तथा बंदी बनाए जाने के खिलाफ विरोध का अधिकार। अनुच्छेद 24 बाल श्रम का निषेध है। ठीक है, और अनुच्छेद 29 देखें तो ये अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान में प्रतिष्ठापित एक मौलिक कर्तव्य है? तो इसमें ई हो जाएगा। ई कहाँ गया? हाँ, ई नीचे है, तो इसका आंसर ई हो जाएगा। ठीक है, देख लेते हैं तो ये मौलिक कर्तव्य कौन सा है। तो देश की रक्षा करना और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करना, ये मौलिक कर्तव्य है। ये नहीं, बी नहीं है। सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित कर रखना और हिंसा से दूर रहना, ये भी है।
छः से चौदह वर्ष तक की आयु वाले बच्चों को शिक्षा, ये तो मौलिक अधिकार है छियासवें संविधान संशोधन के द्वारा। नेक्स्ट है, संविधान के निम्नलिखित प्रावधानों में से किसमें संसद के विशेष बहुमत एवं राज्यों की सहमति द्वारा ही संशोधन किया जा सकता है? तो ये सातवीं अनुसूची के अंतर्गत कोई भी सूची, ठीक है। पांचवी अनुसूची में क्या है? अनुसूचित एवं जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में है। मौलिक अधिकार भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस के में है, ठीक है, अनुच्छेद में। निम्नलिखित में से क्या संघीय सरकार की विशेषता नहीं है? तो इसमें हो जाएगा ई आंसर, कोई नहीं, इसमें सभी हैं। कठोर संविधान, स्वतंत्र न्यायपालिका, लिखित संविधान, संविधान की सर्वोच्चता, ये सभी हैं। अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना का उल्लेख भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में है? तो ये दो सौ तिरसठ में है, दो सौ तिरसठ। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा वित्तीय आपातकाल की घोषणा, तो ये है तीन सौ साठ के तहत की जाती है। वित्तीय आपात की घोषणा अभी तक नहीं की गई है। तीन सौ बावन में राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल है और तीन सौ छप्पन जो है राष्ट्रपति शासन है और तीन सौ सत्तर जम्मू कश्मीर से संबंधित था। निम्नलिखित में से कौन सी वीटो शक्ति भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है? तो ये है बी, विशेषित वीटो नहीं प्राप्त है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, संविधान के अनुसार प्रधानमंत्री का चयन एवं नियुक्ति की जाती है, तो ये हो जाएगा ई, इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि कोई विशेष प्रक्रिया का उल्लेख नहीं किया गया है। अनुच्छेद पंद्रह में, अनुच्छेद जो पंद्रह नहीं पचहत्तर, सेवेंटी फाइव में केवल यह कहा है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी, तो ई इसका आंसर है, ठीक है, ई। नेक्स्ट है, अनुपाती न्याय से क्या तात्पर्य है? तो इसका आंसर भी ई हो जाएगा। अनुपाती न्याय सामाजिक न्याय और आर्थिक न्याय से संबंधित है। न्याय के मिले जुले रूप को अनुपातिक न्याय कहा जाता है। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाया जाना संबंधित प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। छठी अनुसूची में वर्णित राज्यों में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? तो ये ई है इसका आंसर। इसमें कौन कौन नहीं शामिल है देख लीजिए। इसका आंसर ई नहीं होगा, सी होगा, ठीक है, सी है मणिपुर।
क्योंकि छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम चार राज्यों के प्रशासन से संबंधित है। ठीक है, तो इसमें असम हो जाएगा, त्रिपुरा हो जाएगा, मेघालय हो जाएगा और मिजोरम शामिल हैं। ठीक है, मणिपुर नहीं शामिल है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें हो जाएगा बी सही सुमेलित नहीं है। प्रारूप समिति के डॉक्टर भीमराव भीमराव अंबेडकर थे, प्रक्रिया नियम समिति के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संघीय संविधान समिति के जवाहरलाल नेहरू और मौलिक अधिकार समिति उप समिति का देखा जाए तो ये कौन थे? जे बी कृपलानी। ठीक है, नेक्स्ट अब देखते हैं, संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो मौलिक अधिकार को। ये आर्टिकल कौन सा है? बारह से पैंतीस तक। प्रोटेम स्पीकर सामान्यतः किसे नियुक्त किया जाता है? तो ये नवनिर्वाचित लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्यों में से एक को नियुक्त किया जाता है। राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद में है? तो ये है अनुच्छेद 123। नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति के चुनाव में निम्नलिखित में से किसकी भागीदारी होती है? तो ये हो जाएगा उपराष्ट्रपति के बताना है तो संसद, राज्यसभा और लोकसभा के सभी सदस्यों की। ठीक है, इसमें बताना है इनमें से कौन सही सुमेलित है, तो इसमें हो जाएगा सी सही सुमेलित है, क्योंकि तिरालीस बी में सहकारी समितियों को प्रोत्साहन से संबंधित है। अनुच्छेद 40 देखें तो ये ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायतों के गठन से संबंधित है। अनुच्छेद 45 ये छः वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों की शिक्षा से संबंधित है। और अनुच्छेद सैंतालीस जो है पोषाहार जीवन स्तर सुधारने संबंधी प्रावधान से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान में संविधान संशोधन वर्णित है, तो ये किसमें? तीन सौ अड़सठ में। सी है इसका आंसर तीन सौ अड़सठ। तीन सौ बावन पर आपको पता ही राष्ट्रीय आपातकाल है। तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन से संबंधित है और तीन सौ दो सौ अस्सी जो है वित्त आयोग से संबंधित है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन संघीय व्यवस्था की विशेषताएं हैं? तो ये सभी हैं, दोहरी सरकार, लिखित संविधान, संविधान की सर्वोच्चता और स्वतंत्र एक, एक से अधिक है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वित्त आयोग का गठन बात की गई है? 280 के तहत। ठीक है, 280 के तहत। निम्नलिखित समितियों या आयोगों में केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित नहीं है, तो ये दिनेश गोस्वामी समिति संबंधित नहीं है, क्योंकि ये चुनाव सुधार से संबंधित है, चुनाव सुधार से। ठीक है, और राजमन्नार समिति, सरकारिया आयोग और एम एम पूछी आयोग केंद्र राज्य संबंध से संबंधित है। राज्य सूची के किस विषय पर आपातकाल की स्थिति में संसद को कानून बनाने की शक्ति किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ये है अनुच्छेद कौन सा? अनुच्छेद 250 है, 250 है। ठीक है, दो सौ तिरपन क्या है? अंतर्राष्ट्रीय करारों को प्रभावी करने के लिए विधान। और दो सौ उनचास अगर देखें तो राष्ट्र सूची के विषय में कानून बनाने की जो राज्यसभा की शक्ति है उसे। दो सौ बावन में है दो या अधिक राज्यों की सहमति से संसद की कानून बनाने की शक्ति है। नेक्स्ट है दो या अधिक राज्य अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय की स्थापना निम्न में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ये अनुच्छेद है 231 में, ठीक है, 231। 229 देखें तो ये हाई कोर्ट के अधिकारियों का वर्णन है। 230 हाई कोर्ट के अधिकारिता से संबंधित है। नेक्स्ट है अब मिजोरम राज्य के विशेष संदर्भ में निम्न में से कौन सा अनुच्छेद उल्लेखित है? तो ये हो जाएगा तीन सौ इकहत्तर जी है, ये मिजोरम से संबंधित है। तीन सौ इकहत्तर एफ देखें तो सिक्किम से संबंधित है। तीन सौ इकहत्तर एच देखें तो अरुणाचल प्रदेश से, और तीन सौ इकहत्तर आई देखें तो ये गोवा से संबंधित है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में वर्णित है हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश इसमें है। बंगाल का गवर्नर जनरल इनमें से किस अधिनियम द्वारा भारत का गवर्नर जनरल बना? तो ये चार्टर अधिनियम 1833। एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाने संबंधी प्रावधान किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया है? तो ये है सातवां संविधान संशोधन, सातवें में, ठीक है। अगर इक्कीसवां देखें तो ये इक्कीसवां संविधान संशोधन आठवीं अनुसूची में संशोधन से संबंधित है और इस समय सिंधी भाषा को जोड़ा गया था, सिंधी भाषा को, ठीक है। नेक्स्ट है इक्यानवे देखें, इक्यानवे किससे संबंधित है? मंत्रिमंडल के आकार जो पंद्रह परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो ये इक्यानवे से संबंधित है। और इकतीसवां संविधान संशोधन लोकसभा में प्रतिनिधियों की संख्या 525 से 500 से बढ़ाकर 525 कर दी गई थी इकतीसवां में। विधानसभा के विघटन के बाद भी उसका अध्यक्ष पद पर बना रहता है, तो ये कब तक? विधानसभा के विघटन के बाद गठित विधानसभा की पहली बैठक तक वह बना रहता है, ठीक है, ए है इसका आंसर। नेक्स्ट अब देखते हैं लोकसभा महासचिव किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो ये लोकसभा अध्यक्ष के। निम्नलिखित राज्यों में से कहाँ पर ग्राम पंचायत है? तो ग्राम पंचायत कहाँ पर है? गोवा में है। कौन भारत की संचित निधि नहीं पर भारित नहीं है, भारित व्यय नहीं है, तो यह हो जाएगा डी, इसका आंसर हो जाएगा डी। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन एवं भत्ते नहीं है, सिर्फ यहाँ पे पेंशन है, ठीक है, तो ये नहीं है।
जो है देख लीजिए, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति के वेतन एवं भत्ते, सर्वोच्च तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पेंशन और भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के वेतन भत्ते पेंशन, ये सभी शामिल हैं। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत अवशिष्ट शक्तियों का उल्लेख किया गया है? तो यह है 248 में, ठीक है, 248। भारत के निर्वाचन आयोग के कार्य हैं, तो कौन सा कार्य है? संसद और राज्य विधानमंडलों की सभी चुनाव करवाना, राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति हेतु चुनाव करवाना, और इसमें सी गलत है, डी भी सही है, निर्वाचन सूचियां तैयार करने के कार्य का निरीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण करना, ठीक है, तो ये सही है इसमें। नेक्स्ट अब देखते हैं, सिंधी को किस संविधान संशोधन के माध्यम से आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया? तो ये 21वें संविधान संशोधन के आधार पे 1967 में हुआ था। आपको पता ही आठवीं अनुसूची में 22 भाषाएं शामिल हैं, ठीक है। इकहत्तरवें में देखें तो ये उन्नीस सौ बानवे में हुआ था और इसमें नेपाली, एक मिनट, नेपाली, कोंकणी, मणिपुरी शामिल किया गया था, ठीक है, तीन भाषाएं इसमें शामिल किया गया था। बानवेवा देखें, बानवेवे संविधान संशोधन में देखें तो चार भाषाओं को शामिल किया गया था, ठीक है, इसमें एक भाषा, इसमें तीन भाषा और इसमें चार भाषाओं को शामिल किया गया था, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली, ठीक है, हो गया। अब आगे देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन राज्यसभा के विषय में सही है? सही है बताना है, ठीक है। तो ये संविधान के अनुच्छेद 80 में इसके गठन का प्रावधान सही है, ठीक है। ये अब आगे देखते हैं, राज्यसभा में 250 सदस्य हो सकते हैं। कोई भी संविधान संशोधन कानून भारतीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा असंवैधानिक घोषित किया जा सकता है यदि यदि वह विधि के समक्ष समानता के अधिकार को भाग तीन से हटाकर संविधान में अन्यत्र कहीं रखता है तो, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? तो बी हो जाएगा, सुमेलित नहीं है, क्योंकि शेयर बाजार जो है संघ सूची में शामिल है, संघ सूची में, ठीक है, संघ में। वन वन समवर्ती सूची में है, डाकघर बचत बैंक संघीय सूची में, जन जन स्वास्थ्य जो है राज्य सूची में, ये सभी सही था। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेदों को राष्ट्रीय आपात के दौरान निलंबित नहीं किया जा सकता है? तो ये कौन सा है अनुच्छेद? बीस इक्कीस को निलंबित नहीं किया जा सकता है, ठीक है।
न्यायमूर्ति निम्न में से कौन इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष हैं? तो ये है न्यायमूर्ति बलवीर सिंह चौहान। भारत के किस राज्य में विधान परिषद का सृजन अथवा समाप्ति की जा सकती है? तो यह हो जाएगा डी इसका आंसर, राज्य विधानसभा के तद संबंधी संकल्प को पारित करने पर संसद के द्वारा। निम्न में से कौन बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नीति निर्देशक में नहीं जोड़ा गया था? तो ये कौन सा हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सी, नहीं जोड़ा गया था, सी। सी जो समान नागरिक संहिता है वो अनुच्छेद चौवालीस के तहत है, तो ये जोड़ा नहीं गया था, ये सभी जोड़ा गया था। शोषण से बच्चों एवं वयस्कों की रक्षा ये उनचालीस उनतालीस चौ में है, ठीक है, उनतालीस चौ में। समान न्याय एवं निःशुल्क कानूनी सलाह ये उनतालीस ए में है, ठीक है। और उद्योगों के प्रबंध में श्रमिकों की भागीदारी ये तिरालीस ए में है, तो इन सभी को जोड़ा गया था। नेक्स्ट है भारतीय संविधान के बृहद होने के कारण क्या है? तो ये हो जाएगा इसमें विस्तृत प्रशासकीय प्रावधान है, यह एक बड़े देश के शासन से संबंधित है और इसमें संघ एवं राज्य दोनों सरकारों का संविधान है, तो इसलिए बृहद हो गया है। इसका आंसर उपरोक्त में से एक से अधिक है। तो ये आपका टेस्ट थ्री कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट टेस्ट में मिलते हैं। तो कमेंट किया कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिले।